Hello everyone, welcome back to my channel. आज इस candle wax के थ्रू हम जानने की कोशिश करेंगे कि आपके पार्टनर क्या फील कर रहे हैं आपके बारे में, क्या सोच रहे हैं वो और क्या बदलाव आया है उनकी सोच में। तो प्लीज़ अगर आप जानना चाहते हैं अपने पार्टनर के बारे में ना, तो उनको याद करना बहुत ज़रूरी है। उनको याद कर सकते हैं या आंखें बंद करके उनका चेहरा याद कीजिए ताकि उनकी एनर्जी सबकॉन्शियस माइंड के थ्रू उनको टेलीपैथी मैसेज पहुंच जाए और उनकी एनर्जी आपकी एनर्जी के साथ कनेक्ट हो सके। क्योंकि आप ऐसे ही नहीं मिले हैं इस जन्म में, उसके पीछे कोई ना कोई वजह होगी, इसके लिए आप तड़पते होंगे। इस पर्सन ने जैसे कि उनके दिल में आपको जगह दी है या अपने दिल में आपने उनको जगह दी है, तो उसके पीछे कोई ना कोई वजह है। इतना अट्रैक्शन, इतना लगाव अचानक किसी पर्सन से नहीं हो सकता जब तक उस पर्सन के साथ इस जन्म का रिश्ता हो या पिछले जन्म का रिश्ता हो, कुछ ना कुछ उस पर्सन से आपका रिश्ता ज़रूर है। या फिर डिवाइन ब्लेसिंग्स हो सकती है, डिवाइन कनेक्शन हो सकता है, सोलमेट कनेक्शन हो सकता है, जहां पर आप अपने आप को बहुत समझाने की कोशिश करते हैं कि ये रिश्ता वर्कआउट नहीं करेगा, लेकिन आपका दिल मानता नहीं है और कहीं ना कहीं उस पर्सन के बारे में सोचने पर आप मजबूर हो जाते हैं। हो सकता है ना कि आप एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हैं, हो सकता है ऐसे एज गैप है आप दोनों के बीच, एज डिफरेंस है कि सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करेंगी, फैमिली एक्सेप्ट नहीं करेंगी, कास्ट या रिलीजन का डिफरेंस हो सकता है, लेकिन फिर भी आपका दिल नहीं मानता तो आप भी क्या कर सकते हैं। अगर आपका नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है अभी या बुरे हालात हैं इस रिश्ते में, किसी भी वजह से आप परेशान हैं या फिर आपकी समझ में नहीं आता है कि आपको अगला कदम क्या उठाना चाहिए, आपको मूव ऑन करना चाहिए या इस पर्सन का वेट करना चाहिए। क्या ये पर्सन आपको ज़िंदगी भर के लिए आपका साथ देंगे, साथ निभाएंगे, सब कुछ जानेंगे। पॉजिटिव रहिए। कैंडल को लाइट करते हैं, कैंडल के फ्लेम के ऊपर फोकस करना है आपको और उस व्यक्ति का नाम लेना है तीन से सात बार। एंजल्स और यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, एंजल्स और ये डिवाइन मुझे प्लीज़ गाइड करें, आर्कएंजल माइकल मुझे प्लीज़ गाइड करें। पॉजिटिव रहकर उस पर्सन को ज़रूर याद कीजिए जिनके लिए आप परेशान हैं या जिनसे आप चाहते हैं कि रीयूनियन हो या जिनसे आपको मोहब्बत है, चाहे वो आ, दोनों के दिल में प्यार है या वन साइडेड है या फिर आपको अभी इग्नोर करने लगे आपके पार्टनर, जानने की कोशिश करेंगे।
मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है जैसे ना कि अम, ये पर्सन से गलती हुई है, अ, आपका साथ छोड़कर इस पर्सन ने गलती की है और अम, क्या है ना इस पर्सन को अभी पता चला है या उनको खुद ही लगने लगा है कि अम, अगर ये पर्सन को आपका साथ नहीं देना था तो फिर इनको इस रिश्ते में आगे नहीं बढ़ना था। हो सकता है ना कि बहुत ज़्यादा टाइम से आप एक दूसरे के साथ हैं और अचानक ये पर्सन आपकी ज़िंदगी से निकल गए या दूर हो गए या फिर आपसे दूरियाँ क्रिएट की हैं इस पर्सन ने, किसी भी वजह से हो सकता है। लेकिन अभी ये पर्सन आपके पार्टनर यही सोच रहे हैं ना कि इन्होंने गलत किया आपके साथ, या फिर ये जैसे कि रोने की इनकी मुझे इमोशंस बहुत ही नज़र आते हैं। मतलब ये रो रहे हैं लिटरली, ये पर्सन आपके लिए रो रहे हैं या फिर आपको याद करके बहुत ज़्यादा परेशान है कि अ, इतना सब कुछ ये पर्सन ने होने दिया, मतलब इनकी मर्ज़ी से ही हुआ है। आपको सेपरेट आप तो नहीं रहना चाहते थे इस पर्सन से या इस पर्सन से दूर नहीं होना चाहते थे, लेकिन आपको तकलीफ देकर वो भी तो खुश नहीं है। तो इसी चीज़ का इस पर्सन को टेंशन है, आ, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा तनाव है इस पर्सन ना, जैसे कि दिमाग बहुत परेशान, मुझे इनकी एनर्जी परेशान वाली दिखाई देती है, जहाँ पर आ, ये खुद इस चीज़ से परेशान है ना कि इन्होंने आपका साथ छोड़ा और आपको दुख पहुंचाया। यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है ना कि आपका प्यार बिल्कुल कम नहीं हुआ इस पर्सन के लिए, भले ये पर्सन आपसे दूर है, लेकिन आप सोचते हैं, मंदिर में जाते हैं, पूजा पाठ करते हैं या जिस भी भगवान को आप मानते हैं वहाँ पर मांगते रहते हैं, इस पर्सन के लिए दुआ मांगते हैं आप। उनसे दूर है या ये पर्सन आपसे दूर कर, दूर आपको किया या फिर नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन आपको दिया, फिर भी आप ये पर्सन को बद दुआ नहीं दे रहे हैं, आप इनका भला ही चाहते हैं। भले आप दूर हैं लेकिन दूर से ही उस पर्सन की खुशियाँ आप मांग रहे हैं। ऐसी मुझे यहाँ पर एनर्जी आ रही है कि ये पर्सन को भगवान कुछ भी हो, इस पर्सन को खुश रखो। मतलब आप इतने अ, अ, जैसे कि बोलते हैं ना कि दूसरे के बारे में सोचने वाले इंसान दिखाई देते हैं और ये पर्सन ना को ये रियलाइज़ हो रहा है कहीं ना कहीं। क्या होता है जब आपका सोलमेट कनेक्शन या डिवाइन कनेक्शन होता है ना, तो आपकी फीलिंग्स को ये समझते हैं ये पर्सन। मतलब आज ऐसा सोचा होगा या आज ऐसा हुआ होगा, मेरे बारे में ऐसा सोचा होगा, तो ये तड़प करना, आपको कॉल मैसेज करते हैं, फिर चार दिन चुप रहते हैं, फिर चार दिन के बाद अचानक कॉल मैसेज, मतलब क्या है ना कि ये पूरी तरह से आपको छोड़ते भी नहीं है और पूरी तरीके से आपको अपनाते भी नहीं है। लेकिन इनकी मजबूरी मुझे दिखाई देती है, जैसे कि ना ये आपसे दूर जाना चाहते हैं, लेकिन फिर इनका दिल कहता है कि नहीं मैं गलत कर रहा हूँ या कर रही हूँ। और जैसे ही आपकी याद बहुत ज़्यादा सताती है इस पर्सन को, ये तुरंत आपको कॉल मैसेज करते हैं और आप भी सरप्राइज हो जाते हैं कि आज अचानक मेरी याद कैसी आई है। फिर थोड़े दिन के लिए गायब हो जाते हैं, फिर इनको अचानक एहसास हो जाता है आपके बारे में बुरे सपने आते हैं और ये पर्सन आपको नहीं बताते कि आपके बारे में बुरा सपना देखा है या ऐसा मुझे एहसास हुआ, ऐसा मुझे लगा, ऐसा नहीं बताते। लेकिन सिर्फ जानने के लिए कि आप ठीक हो, ये जानने के लिए आपको कॉल मैसेज करते हैं। तो ये पर्सन की दुविधा मुझे दिखाई देती है ना, जैसे कि दो तरफा इनका सोच है। एक, एक में इनका है ना कि आपको हमेशा हमेशा के लिए अपनाए और एक शुरुआत करे, और एक इसमें इनको लगता है ना कि ये नहीं, आपको खुश नहीं रख पाएंगे या फिर ये खरे नहीं उतरेंगे, जो भी एक्सपेक्टेशंस आपकी है उसे पूरा नहीं कर सकेंगे। हो सकता है कि फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, हो सकता है कि फैमिली प्रॉब्लम है। तो कहीं ना कहीं मुझे इस पर्सन की अम, खिंचाव आपकी तरफ दिखाई देता है, अट्रैक्शन आपकी तरफ दिखाई देता है, लेकिन ऐसी कुछ बातें हैं ना जो ये पर्सन को आपसे दूर कर रहा है। हो सकता है कि आपकी एनर्जी नेगेटिव है तो भी इस पर्सन को आपसे दूर कर रहा है, क्योंकि जब आपका प्लानिटरी इफेक्ट अच्छा रहेगा, पॉजिटिव रहेगा, आपकी कुंडली में कोई दोष नहीं है, कोई मांगलिक दोष नहीं है या फिर कोई केतु की एनर्जी नहीं है, राहु की एनर्जी नहीं है, तो फिर रिलेशनशिप बहुत अच्छा रहता है। वीनस बहुत आपका एक्टिव है तो बहुत अच्छा लव लाइफ में आपको सक्सेस ही सक्सेस मिलेगा। लेकिन अगर कुछ दोष है आपकी कुंडली में तो फिर क्या होता है ना, ये आपको ऑन ऑफ सिचुएशन या परेशानी झेलनी पड़ती है। तो अभी आप सोचेंगे अगर मेरे कुंडली में दोष है तो कैसे ठीक करें? ठीक कर सकते हैं, Remedy से ठीक कर सकते हैं। सबके ऊपर Remedy होती है, Remedy करने से सब कुछ ठीक हो सकता है। तो यहाँ पर आज जो मुझे राशियाँ दिखाई देती है या महसूस हो रही है, उसमें एरीज राशि स्ट्रांगली दिखाई देती है, यानी कि मेष राशि। नेक्स्ट है कैंसर यानी कि कर्क राशि, वर्गो कन्या राशि, लिब्रा तुला राशि, उसके बाद है स्कॉर्पियो वृश्चिक राशि, यहाँ पर स्ट्रांगली स्कॉर्पियो राशि, सैजिटेरियस धनु राशि, पाइसस मीन राशि। ये कुछ राशियां मुझे स्ट्रांगली यहाँ पर महसूस हो रही है। नेक्स्ट जो मुझे नंबर आज दिखाई देता है जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा लकी नंबर हो सकता है, वो है लकी नंबर चार। यहाँ पर चार की एनर्जी मुझे दिखाई देती है, चार नंबर कुछ ना कुछ हो सकता है, या फिर हो सकता है ना कि गुस्से में आकर आपने या आपके पार्टनर ने गलत फैसला लिया है और दोनों एक दूसरे से अलग हुए हैं, ऐसा भी मुझे कहने की कोशिश करता है चार नंबर।
मुझे यहाँ पर ये फील होता है ना कि ये पर्सन ना सब कुछ छोड़कर आपके पास आना चाहते हैं। अभी इनकी हालत इतनी बुरी है ना कि उनको वो पुराने दिन याद आते हैं जब वो आपके साथ रहा करते थे, आपके साथ टाइम स्पेंड किया करते थे, आपके साथ आपको लेकर घूमने जाते थे। तो कहीं ना कहीं वो मिस कर रही है पर्सन। इनको लगता है ना कि वो ही वक्त वापस लौट कर आए, जैसे कि आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं कि कुछ भी करके भगवान उनका दिमाग चेंज कर दो और उनको वापस मेरी ज़िंदगी में लेकर आओ। तो उसी टाइप का सपना आपके पार्टनर भी देख रहे हैं। उनकी एनर्जी ऐसी है ना कि वो सोचते हैं कि वो वक्त लौट कर फिर वापस उनकी ज़िंदगी में आए और दोनों खुश रहें। तो आज ये पॉजिटिव उनकी तरफ से मुझे एनर्जी उनकी लगती है, जहाँ पर वो आपके जैसा सेम सोचने लगे हैं कि भगवान कुछ भी करके हम दोनों को मिला दो। तो उनकी वही फीलिंग मुझे दिखाई देती। फिर से ये पर्सन ने कहीं ना कहीं धोखा खाया है, इनको किसी ने धोखा दिया है या फिर ये इनको किसी ने परेशान किया है। तो जब भी परेशान होते हैं ना, आपको याद करते हैं, क्योंकि आप इनका सबसे बड़ा जो सपोर्ट सिस्टम है ना, आप ही हो, या सबसे बड़ा सहारा। अगर कोई भी इनको रास्ता नहीं दिखाई देता है ज़िंदगी के किसी भी मोड़ पर, तो वो रास्ता आपकी तरफ ही जाता है और कोई ऑप्शन नहीं है इनके पास। तो जब भी इनको तकलीफ़ है तो आपका नाम इनके दिमाग में तुरंत आ जाता है। तो ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है ना कि ये पर्सन सितंबर बॉर्न हो सकते हैं, नवंबर दिसंबर बॉर्न हो सकते हैं, अप्रैल बॉर्न या मार्च बॉर्न हो सकते हैं, जुलाई बॉर्न हो सकते हैं, ऐसा मुझे फील होता है। इस पर्सन की बर्थ डेट मुझे सत्रह तेरह स्ट्रांगली दिखाई देती है, तेरह या सत्रह मुझे चैनल हो रहा है। साथ ही साथ ये पर्सन की बर्थ डेट ग्यारह हो सकती है, बाईस हो सकती है, ट्वेंटी नाइन हो सकती है, या फिर इस पर्सन की बर्थ डेट सात हो सकती है, चार हो सकती है, चौदह हो सकती है, उन्नीस हो सकती है। ये ऐसे बर्थ डेट वाले थोड़े से लोग ना स्ट्रगल करते हैं अपनी लाइफ में, और अगर इनकी पार्टनर की अगर कुंडली बहुत अच्छी है ना तो इनको ये बहुत लकी हो जाते हैं लाइफ में। नहीं तो ऐसे लोग उतार चढ़ाव बहुत देखते हैं अपनी ज़िंदगी में, और यही मुझे यहाँ पर दिखाई देता है कि आप लकी हो इस पर्सन के लिए। अगर ये पर्सन बिजनेस करना चाहते हैं और अगर आपका सपोर्ट मिले तो बहुत ऊंचाई तक जा सकते हैं ये पर्सन, क्योंकि ये पर्सन स्ट्रगल कर रहे हैं और स्ट्रगल में आप एक जो तारा होता है ना, जैसे कि टूटता हुआ तारा रहता है और हम उससे हमारी ख्वाहिश कहते हैं, मांगते हैं दुआ, तो कहीं ना कहीं पूरी हो जाती है। तो वो लकी स्टार इस पर्सन की ज़िंदगी में आप हो, चाहे वो, वो आपके पार्टनर मेल है या फीमेल है, आप उनके लिए लकी हो। बस इतना मुझे यहाँ पर चैनल हो रहा है। प्रमोद नाम यहाँ पर आज मुझे स्ट्रांगली चैनल हो रहा है। नीति यहाँ पर नाम मुझे किसी का चैनल हो रहा है। अ, सोमेश नाम यहाँ पर मुझे चैनल हो रहा है। अ, सुरभि नाम यहाँ पर मुझे चैनल हो रहा है। प्रणीति नाम यहाँ पर मुझे महसूस हो रहा है किसी की एनर्जी। चलिए तो कुछ लेटर्स का अब यहाँ पर जिक्र कर देते हैं। कुछ लेटर्स जो मुझे आज यहाँ पर दिखाई देते हैं। हो सकता है ना कि आपका नाम का पहला अक्षर हो या फिर आपके पार्टनर के नाम का पहला अक्षर इसमें से हो सकता है। उसमें है आर लेटर स्ट्रांगली मुझे, और आरती नाम भी मुझे चैनल हो रहा है। आर लेटर यहाँ पर है, एस लेटर है, पी लेटर, ए लेटर है, जे लेटर है, के लेटर दिखाई देता है, यू लेटर दिखाई देता है, एच लेटर दिखाई देता है, ओ लेटर दिखाई देता है। ये कुछ लेटर्स मुझे दिखाई देते हैं। यहाँ पर हार्ट सिंबल बना हुआ है और चाँद का सिंबल भी बना हुआ है। तो कहीं ना कहीं ऐसा मुझे लगता है ना कि इस पर्सन के लिए आप चाँद से कम नहीं हो। आप बहुत दिखने में खूबसूरत हो सकते हो, आप दिखने में बहुत ही हैंडसम हो सकते हो। अगर नहीं भी हो तो दिल से आप बहुत ज़्यादा सुंदर हो, ऐसे ये पर्सन फील करते हैं। मतलब आपका दिल इतना साफ है ना, आप उस कोई मतलब नहीं है, बस आपको देना ही मालूम है कि किसी को देना है तो सब कुछ देना है। अपने बारे में ना सोचकर उस पर्सन के बारे में आप खुशी, उनको कैसे खुश रखा जाए उसके बारे में टेंशन आप लेते हैं। मतलब अगर आपके पार्टनर दुखी है ना तो आपको परेशानी बहुत होती है। आप परेशान हैं तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन आपके पार्टनर खुश रहने चाहिए, ऐसी सोच आपकी मुझे यहाँ पर फील होता है। तो ये जो आपकी सोच है ना, यही एक पॉजिटिव ऑरा क्रिएट करती है और आपके पार्टनर को आपकी तरफ खींच कर लेकर आती है। यहाँ पर ऐसा लगता है ना कि आने वाले दो या तीन महीने के अंदर आपका रीयूनियन होगा, या फिर ये साल ख़त्म होने से पहले आपका रीयूनियन बहुत से लोगों को होगा। और ये ना आपके लिए सरप्राइज़ यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि आप कहीं पर घूमने जा रहे हैं, दोनों साथ में कहीं पर घूमने जा रहे हैं, या घूमने जाने का प्लान बनाया था लेकिन बीच में नो कांटेक्ट सिचुएशन हो गया और वो अधूरा रह गया है। लेकिन अभी दोनों एक साथ टाइम स्पेंड करेंगे आने वाले दो या तीन महीने के अंदर, ऐसा मुझे यहाँ पर स्ट्रांगली फील होता है। तो क्लेम कीजिए इस एनर्जी को, क्योंकि पॉजिटिव साइन है ना, जहाँ पर ये पर्सन आपको लेकर सीरियस हो रहे हैं और आपके साथ कहीं पर घूमने जाना चाहते हैं, आपको लेकर आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, तो बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी आई है। हो सकता है कि आपका सपना था इस पर्सन के साथ जाने का और कहीं ना कहीं वो अधूरा रह गया था। लेकिन ये पर्सन भूले नहीं है। इन्होंने आपसे वादा किया था कि दोनों साथ में जाएंगे, चाहे वो किसी हिल स्टेशन पर हो सकता है, कोई आउट ऑफ कंट्री जगह हो सकती है, कोई मंदिर हो सकता है, अ, कोई ख़ास जगह दोनों की जहाँ पर आप पहले मिले थे, या कहीं पर आप स्टडी करते थे, या कहीं पर आप जॉब के सिलसिले में घूमने गए थे, तो वही जगह है दो जो कि दोनों की पसंद है। मुझे यहाँ पर ये लगता है ना, जैसे कि ये पर्सन अगर इनको फैमिली में कोई प्रॉब्लम था, जैसे कि आप डिवोर्सी हैं और वो सिंगल हैं, लेकिन फिर भी ये पर्सन पीछे नहीं हट रहे हैं आपसे रिश्ता तोड़ने में, तो फैमिली मानेगी ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। मतलब अभी तक ये पर्सन बहुत परेशान थे कि मुझे तो प्यार हो गया लेकिन एक डिवोर्सी से हो गया और मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन इनकी फैमिली को फ़र्क पड़ता है और कहीं ना कहीं वो पर्सन बहुत डिसअपॉइंटेड मुझे दिखाई देते हैं। तो क्या है ना, अभी इनकी फैमिली मान रही है या ये पर्सन ने अपने फैमिली को बताया है कि अगर आप लोग मेरी खुशी चाहते हो तो इस रिश्ते को एक्सेप्ट करना होगा, ऐसा कुछ मुझे यहाँ पर दिखाई देता है। जैसे कि एम्परर की एनर्जी है, मतलब अपने अपने डिसीजन पर कायम है ये पर्सन। पहले तो नहीं थे लेकिन अभी इनमें उतना कॉन्फिडेंस है ना कि ये अपनी खुशी के बारे में सोच रहे हैं। ऐसा नहीं है ना कि उन्होंने सोचा है कि क्या आप उनके फैमिली के साथ एडजस्ट कर पाएंगे, क्या उनके फैमिली को आप खुश रख सकेंगे, क्या दोनों का फ्यूचर बहुत अच्छा होगा। हो सकता है कि पहला आपका रिश्ता टूटा है, आपका डिवोर्स हो गया, आपने नहीं सोचा था, गलत रिश्ते में आप पड़ गए थे और वहाँ पर आप आ, सुखी नहीं रह सके तो आपने रिश्ता तोड़ा, तो उसमें कोई बात नहीं है, आप नई शुरुआत कर सकते हैं। कभी भी अपनी ज़िंदगी में आप एक नई शुरुआत ज़रूर कर सकते हैं, क्योंकि ज़िंदगी थोड़े दिन की होती है, उसमें आपको दुखी नहीं रहना है, ना ही उसमें आपको परेशान रहना है। आप अपने आप को कैसे खुश रख सकते हैं उसके बारे में सोचना है, ना ही लोगों के बारे में सोचना है कि लोग क्या कहेंगे, मैंने दूसरी शादी की तो लोग क्या सोचेंगे। सोचने दो, आपकी ज़िंदगी है, आपको उसमें खुशी मिलती है, वो आपको ज़रूर करना चाहिए। लोगों का जो आपको रूल्स एंड रेगुलेशंस है वो फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने खुद के रूल्स बनाइए और उसे फॉलो कीजिए, क्योंकि आप उसमें खुश रह सकते हैं। तो ऐसा ही मुझे यहाँ पर फील होता है ना कि जैसा आप सोचते हैं ना, आप ऐसा नहीं सोचते कि इस पर्सन को अपने फैमिली से अलग करना है, उनको फैमिली से तोड़ना है, ये तो आप कहीं पर भी नहीं सोचते।
आप यही सोचते हैं ना कि इनकी फैमिली आपको एक्सेप्ट करे या फिर आपकी फैमिली इनको एक्सेप्ट करे, वाइस वर्सा हो सकता है। आप मेल फीमेल या फिर आपके पार्टनर मेल फीमेल हो, वैसा आपके साथ रेजोनेट होगा। तो कहीं ना कहीं मुझे ना अभी बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी रीयूनियन की दिखाई देती है और कहीं ना कहीं ये पर्सन आपको ज़्यादा इंतज़ार नहीं करवाना चाहते। मतलब ये भी थक चुके हैं, अभी बहुत हो गया और इन-, ये यही सोचते हैं ना कि अभी द एंड करना चाहिए टेंशन को। टेंशन अभी आपको भी नहीं देना चाहते और ख़ुद भी टेंशन में नहीं रहना चाहते। इनका फैसला हो गया है ना कि जो भी ज़िंदगी है आपके साथ उनको गुजारनी है और खुश रहना है बस। बाकी जो भी नेगेटिव लोग हैं उनकी, आ, उनके जैसे कि उनको दूर रहना है उनसे और अपनी खुशी के बारे में सोचना है। तो कहीं ना कहीं उनकी एनर्जी मुझे ऐसी ही लगती है ना जैसे कि अभी और देर नहीं करना चाहते आपके पार्टनर, चाहे ये पार्टनर मेल है या फीमेल है। आ, इनको अभी ऐसा लगने लगा है ना कि जैसे कि आपने बहुत मेहनत की है इस रिश्ते में, आ, उनको संभालने में, उनको संवारने में, उनकी ज़िंदगी बेहतर बनाने में बहुत कुछ कोशिश की है, लेकिन उन्होंने उतना कुछ नहीं किया आपके लिए और कहीं ना कहीं वो बहुत कुछ करना चाहते हैं अभी आपके लिए या फिर आपको खुश देखना चाहते हैं। और अभी उनको ऐसा लगता है ना जैसे कि अगर आपका स-, अ, उनका साथ पाकर आप खुश रह सकते हैं तो वो सही, और वो आपके साथ रिश्ता जोड़ना चाहते हैं। तो कहीं ना कहीं ऐसा मुझे लगता है कि देर से ही सही आपकी इम्पोर्टेंस पता चली है इस पर्सन को कि आपके होने से या ना होने से क्या फ़र्क पड़ता है इनकी ज़िंदगी के ऊपर। तो कहीं ना कहीं वो नहीं खोना चाहते आपको, ऐसा ही मुझे आज उनके एनर्जी में लगता है। कहीं ना कहीं आपके बारे में सोच विचार करते हुए नज़र आते हैं। अगर ये पर्सन ने आपको ब्लॉक किया है तो अनब्लॉक करने की यहाँ पर मुझे उनकी एनर्जी नज़र आती है, क्योंकि इनकी सोच पॉजिटिव है, आपको लेकर पॉजिटिव सोच रहे हैं। अचानक कॉल मैसेज भी आ सकता है इस पर्सन की तरफ से। आ, कुछ ना कुछ आपको गुड न्यूज़ मिल सकती है कि इनकी फैमिली मान गई आपके रिश्ते को, या फिर फैमिली के खिलाफ जाकर भी ये आपको अपनाना चाहते हैं, या फिर आपसे मिलकर आपके साथ बात करना चाहते हैं इस टॉपिक के ऊपर कि इस रिश्ते में क्या किया जाए। क्योंकि हो सकता है ना कभी-कभी ये, अ, रिस्क लेते हैं, अ, कभी-कभी गलत डिसीजन लेते हैं, कभी-कभी गलत फैसले लेते हैं, कभी-कभी इनका दिमाग, अ, इतना ख़राब हो जाता है कि उस वक्त इनके समझ में नहीं आता। तो आप हैं, आपकी एनर्जी बहुत कामिंग एनर्जी मुझे लगती है ना, जहाँ पर आप इनको शांत करते हैं, समझाने की कोशिश करते हैं कि ये गलत है, ये सही है, ऐसा मत करो। तो वो चीज़ें ये मिस कर रहे हैं आज ये पर्सन, ऐसा मुझे लगता है कि आपका साथ अगर है ना तो बहुत कुछ अच्छा है, और अगर आपका साथ नहीं है इस पर्सन की ज़िंदगी में तो बहुत कुछ बिगड़ा हुआ इनको लगता है। तो कहीं ना कहीं वो नहीं खोना चाहते आपको, या फिर किसी और के साथ ये नहीं देख सकते आपको, ऐसा भी मुझे लगता है। तो प्यार फिर से, फीलिंग्स फिर से आपके लिए डेवलप हुई है इस पर्सन के दिल में, और ये पर्सन ऐसा लगता है कि सीरियस हो रहे हैं आपको लेकर, आपको लेकर या आपके साथ रिश्ता बनाने के लिए सीरियस हो रहे हैं, ऐसा मुझे लगता है। अम, अगर आप और किसी रिश्ते में, जैसे कि आप दोनों सिंगल नहीं हैं या फिर आप एक सिंगल और एक डिवोर्सी नहीं है और किसी रिश्ते में हैं, तो भी यहाँ पर मुझे लगता है कि आपके पार्टनर आपका साथ नहीं छोड़ना चाहते। अब ये पार्टनर आपसे दूर गए थे, आप परेशान थे, आपने बहुत मन्नतें मांगी है, आपने बहुत दुआ मांगी है, आपने बहुत पूजा पाठ किया, मैनिफेस्टेशन किया, 888 पोर्टल के लिए मुझे लगता है बहुत से लोगों ने मैनिफेस्ट किया है अलग-अलग तरीके से। तो ये कहीं ना कहीं आपकी दुआ काम कर रही है, आपकी जो विश्वास है यूनिवर्स के ऊपर वो कहीं ना कहीं काम कर रहा है और फिर से जुड़ेगा आपका रिश्ता। जैसे मैंने कहा ना कि 2 और 3 महीने की एनर्जी यहाँ पर आ रही है और दिसंबर से पहले तो ये रिश्ता जुड़ना ही जुड़ना है। मतलब न्यू ईयर की शुरुआत ना आप दोनों एक साथ करेंगे, ऐसा मुझे यहाँ पर आज के एनर्जी में फील होता है। हो सकता है ना कि आपकी दशा बिगड़ी हुई थी, हो सकता है ना कि आप उनको कहीं ना कहीं गलत ठहरा रहे थे आपके आपके पार्टनर को कि उन्होंने आपको धोखा दिया, वो आपका जब आपको ज़रूरत थी तभी वो आपका साथ छोड़कर चले गए, या फिर जब उनका काम हो गया, उनका कुछ भी मतलब था तो ये मेरे पास रहे और जब उनका काम हो गया तो दूर चले गए। ये सब नेगेटिव थॉट्स आपके दिल में आए होंगे जब ये पर्सन कहीं ना कहीं आपसे दूर चले गए, लेकिन ऐसा नहीं था। हो सकता है ना कि आपकी कुंडली में कोई दशा बिगड़ गई थी, कोई गलत दशा आई थी, नेगेटिव दशा चल रही थी, जिसकी वजह से आपके कुंडली में या आपकी तकदीर में लिखा ही था कि उतने टाइम के लिए आप अपने पार्टनर से दूर रहेंगे या फिर दोनों का नहीं जमेगा उस वक्त, झगड़े रहेंगे, ऐसा भी हो सकता है। तो कहीं ना कहीं वो बुरा वक्त ख़त्म होकर एक नई शुरुआत अभी आपके पार्टनर करना चाहते हैं आपके साथ। इसका मतलब आपका ऑरा पॉजिटिव है, आपकी एनर्जी पॉजिटिव है, तभी तो ये आपकी तरफ आकर्षित हो रहे हैं या फिर आपके साथ रिश्ता जोड़ने के बारे में सोच रहे हैं। यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है ना कि जो भी वक्त आप दोनों अलग-अलग रहे हैं ना, वो आप लोगों के लिए बहुत मुश्किल होता है काटने में वक्त।
अगर आपको लगता है कि सिर्फ आपको तकलीफ़ होती है और उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तो उनको भी फ़र्क पड़ता है। यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है ना कि आपके पार्टनर जो है जॉइंट फैमिली में रहते हैं और कहीं ना कहीं इनके ऊपर प्रेशर भी है शादी का, शादी को लेकर प्रेशर है आपके ऊपर या आपके पार्टनर के ऊपर। ऐसी एनर्जी यहाँ पर फील होती है मुझे कि फैमिली वाले भी कहते हैं कि अभी सेटल हो जाओ, अभी शादी करो, भले आप डिवोर्सी हैं या सिंगल हैं, वो आपको खुश देखना चाहते हैं आपके फैमिली वाले। और किसी की फैमिली मुझे ऐसा लगता है कि डिवोर्स से ही शादी उनको मंजूर नहीं है या फिर लव मैरिज उनको मंजूर नहीं है। लेकिन धीरे-धीरे क्या होगा ना, ये पर्सन भी मान जाएंगे, क्योंकि अपने बच्चों की खुशी से बढ़कर और कोई खुशी नहीं होती है किसी भी माँ-बाप को या घर के लोगों को। क्योंकि अपना बच्चा अगर दुखी है ना, तो वन परसेंट ही लोग होंगे जो कि दुखी देखना पसंद करेंगे। बाकी 99% लोग तो अपनी संतान को, अपनी औलाद को कभी दुखी नहीं देखना पसंद करेंगे। तो यहाँ पर ऐसा मुझे लगता है कि आपको फैमिली का सपोर्ट भी मिलेगा इस रिश्ते में, या आपके पार्टनर को सपोर्ट मिलेगा इस रिश्ते में, जिसकी वजह से आप दोनों का रिश्ता फिर से जुड़ेगा और इसी साल जुड़ेगा 2024 में। क्योंकि 2024 ऐसा साल था जहाँ पर बहुत सारे उतार चढ़ाव थे, क्योंकि ये शनि का साल था। तो जैसा आप कर्मा करेंगे वैसा आपको फल मिलेगा। चाहे इस जन्म का कर्मा आपने गलत किया है या पिछले साल में आपने गलत किया है, तो फल तो इसी साल आपको मिलने वाला था। तो हो सकता है कि कुछ बुरा वक्त चल रहा था आप दोनों के बीच और आप फ्रस्ट्रेटेड थे, रीडिंग देखते थे, कमेंट करते थे, रीडिंग भी लेते थे, Personal reading भी लिया होगा। तो कहीं ना कहीं वो सब वक्त, जैसे कि मैं कहता हूँ हमेशा ना कि ग्रहण तो लगता है लेकिन ग्रहण हमेशा के लिए नहीं रह सकता, या फिर रात अगर होती है तो हमेशा के लिए रात नहीं रहेंगी। सूर्य अपनी टाइम पर जरूर निकलेगा, तो दिन तो होगा। तो आपको अगर विश्वास है कि ये पर्सन अगर अम, सच में आपसे प्यार करते हैं और इनके साथ जो भी वक्त आप रहे हैं उस वक्त आपको महसूस हुआ है कि ये आपके डेस्टाइंड पार्टनर हैं या फिर आपके सोलमेट है, तो ये लौट कर ज़रूर आएंगे। तो कहीं ना कहीं मुझे यही लगता है कि पॉजिटिव है और फ्लेम भी आप देख सकते हैं कि तेज़ जल रही है कब से। तो मुझे दोनों तरफ से लव वाली फीलिंग्स भी दिखाई देती हैं, लव वाली फीलिंग्स भी है और रिस्पेक्ट भी है। क्योंकि जैसे आप देखते हैं ना कि किसी भी रिश्ते में चार चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं और चारों चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है, और चौथे नंबर पर रोमांस आता है। रोमांस होना चाहिए, नहीं तो रिश्ता इतना मजबूत नहीं होता। लेकिन उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट, उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है प्यार। अगर रिश्ते में प्यार ही नहीं है तो रिश्ता नहीं आगे बढ़ेगा, ना ही आप खुश रह सकते हैं, ना आपके पार्टनर खुश रह सकते हैं, क्योंकि प्यार की कमी है।
प्यार की कमी अगर रिश्ते में होगी तो अकेलापन होगा। उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है दोस्ती। अगर उस रिश्ते में दोस्ती नहीं है, एक दूसरे को नहीं समझते, फीलिंग्स को नहीं समझते, एक दूसरे का दुख को नहीं समझते, सुख को नहीं समझते, एक दूसरे के ज़रूरत के वक्त खड़े नहीं रहते, साथ छोड़ते हैं, तो रिश्ता कमज़ोर हो जाएगा। और सबसे ऊपर चौथी चीज़ जो आती है वो है रिस्पेक्ट। अगर एक दूसरे का रिस्पेक्ट आप नहीं करेंगे, गालियाँ देंगे, बुरा भला कहेंगे, गलत लैंग्वेज यूज़ करेंगे, हर बार एक दूसरे का दिल तोड़ेंगे, तो ऐसे में रिश्ता कमज़ोर हो जाता है। तो चार चीज़ें हैं जो रिश्ते को बांध कर रखती हैं और बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आप पहले से ही जानते थे ये चीज़ों को तो थैंक यू सो मच. अगर आप नहीं जानते और आज आपने जाना है तो मुझे थैंक यू कह सकते हैं आप, बेझिझक, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मुझे यहाँ पर आज आपके लिए एंजल्स की तरफ से, यूनिवर्स की तरफ से यही गाइडेंस दिखाई देता है कि दिसंबर ख़त्म हो जाने से पहले सभी चीज़ें बहुत से लोगों की ज़िंदगी में ठीक होने वाली हैं और आप दोनों का रीयूनियन होगा, फिर से रिश्ता जुड़ेगा। पता नहीं आप किस टाइप के रिश्ते में हैं, ज़रूर कमेंट कीजिए। अगर दोनों सिंगल है तो बात शादी तक जाएगी, अगर कोई एक डिवोर्सी है, एक सिंगल है तो भी बात शादी तक जाएगी, और बाकी किसी टाइप के रिश्ते में है तो रिश्ता तो जुड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आपके पार्टनर साथ छोड़ना चाहते हैं या आपका हाथ नहीं छोड़ना चाहते, ना ही आपका साथ छोड़ना चाहते हैं। तो आज की रीडिंग में इतना ही। अगर ये पॉजिटिव फील हुआ है candle wax reading तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए। अपडेट्स के लिए Instagram पर Personal reading भी बुक कर सकते हैं। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.